Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम बात करेंगे risk of the rhinoplasty, complication of rhinoplasty. But definitely दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे आने वाले अनेक ENT से रिलेटेड उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलता रहे। दोस्तों जब हमारे ओपीडी में पेशेंट आता है, उसको सारा समझाने के बाद उसका एक कॉमन क्वेश्चन आता है each and every my patient, sir इस सर्जरी में रिस्क तो नहीं है, मेरा नाक इससे ज़्यादा ख़राब तो नहीं हो जाएगा, सर इसमें ए, मेरा जो नाक को क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। दोस्तों हमें ये अच्छे से समझना चाहिए कि Rhinoplasty जो एक सर्जरी है वो एक nose रीशेपिंग सर्जरी है, पहली बात, जिसमें nose को रीशेप एंड रीसाइज किया जाता है according to the rest of the facial features, यानी हमारे जो बाकी चेहरे के जो फीचर्स हैं उसके हिसाब से nose को जो है वो समायोजित बेसिकली किया जाता है। अब दोस्तों इस सर्जरी के रिस्क और कॉम्प्लिकेशन की बात करते हैं तो हम इसको दो तरीके से देख सकते हैं। अमूमन एक तो ये जो सर्जरी है वो करीब करीब जो है एवरेज दोस्तों हम बात करते हैं तो करीब ढाई से तीन घंटे के आसपास ये सर्जरी होती है। क्योंकि ये सर्जरी एनास्थीसिया में होती है, अंडर एनास्थीसिया में जो है इस सर्जरी को किया जाता है, जनरल एनास्थीसिया में, जिससे पेशेंट को पेन नहीं हो, पेशेंट को फील नहीं हो। तो इटसेल्फ एक कॉम्प्लिकेशन और रिस्क है anaesthesia related. So anaesthesia related risk को अवॉइड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं दोस्तों कि उसकी रिलेटेड जितनी भी इन्वेस्टिगेशंस हैं, हीमोग्लोबिन, बीटीसीटी, सीबीसी और जो भी हैं चेस्ट एक्सरे, ये सारे इन्वेस्टिगेशंस करके उस पेशेंट का वो जो रिस्क है वो हम एक बार चेक करके अवॉइड कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी जो है इसमें रिस्क जो है वो है सर्जन रिलेटेड, सर्जरी रिलेटेड। अगर हम उसको दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, एक एक्यूट यानी जस्ट सर्जरी के बाद में, एक लॉन्ग लास्टिंग जो हमारे को बाद में हो सकती है। एक्यूट जो हम बात करते हैं दोस्तों, सर्जरी के बाद में क्या है कि बहुत बार क्या है पेशेंट को ब्लीडिंग का कई बार रहता है, चेहरे की जो है आसपास में या ब्रूज, स्वेलिंग एंड इकाइमोसिस टाइप में ये है, क्योंकि Rhinoplasty में दोस्तों जो nose के अंदर का जो हमारा फ्रेमवर्क है उसको हम रीसेट करते हैं और उसको रीसेट करने के कारण क्या होता है, यहाँ पे जो चीक की बोन है यहाँ पे हमारे आई लिड के नीचे स्वेलिंग आती है। सो, ये एक्यूट कॉम्प्लिकेशंस है। सो, दोस्तों एक्यूट जितने भी कॉम्प्लिकेशंस हैं, जब तक nose के ऊपर एक प्लास्टर रहता है, यूजुअली जैसे आपको पता है Rhinoplasty surgery के बाद में जो हमने चेंजेज nose में किए हैं उस चेंजेज के प्रोटेक्शन के लिए उस पर टेन डेज तक एक स्प्लिंट और जिसको हम लोकल प्लास्टर बोलते हैं वो प्लास्टर लगाया जाता है। तो उस प्लास्टर के कारण आई लिड पे यहाँ पे स्वेलिंग आती है। बहुत बार क्या है कि ब्लैक ब्लैक निशान भी हो जाते हैं। बट दोस्तों आपको याद रहे ये जो एक्यूट प्रॉब्लम है ये हार्डली वन और टू वीक में डिसअपियर हो जाती हैं। स्वेलिंग भी ठीक हो जाती है, आपके ब्लैक निशान भी ठीक हो जाते हैं एंड हमें यूजुअली पता नहीं लगता। दोस्तों, अगर हम इसके लॉन्ग लास्टिंग कॉम्प्लिकेशंस की बात करते हैं तो बहुत बार क्या है कि सर्जरी की टेक्निक के डिफ़ॉल्ट के कारण, क्योंकि जितने भी दोस्तों लॉन्ग लास्टिंग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं वो याद रहे, वो सर्जरी की डिफ़ॉल्ट टेक्निक, प्रॉपर टेक्निक नहीं होने के कारण आपकी nose में जो विकृति है वो उसके साथ में और भी विकृति ऐड हो सकती है। सपोज बहुत बार क्या है कि आपके nose में सर्जरी से पहले जो है वो आपको ब्रीदिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट सर्जरी के बाद आपको नेजल ब्लॉकेज रह सकता है, अगर आपका नेजल वॉल के एरिए को सर्जन ने अच्छे से नहीं किया। दूसरी बात, अगर आपकी ओस्टियोटोमी यानी हमारा जो बोनी पार्ट है nose का उसको स्ट्रेट जब हम करते हैं या नैरो करते हैं और उन बोन नेजल बोन का और उस बोनी वोल्ट का जो है वो आपका प्रॉपर तरीके से टेक्निक से नहीं किया गया तो और एक डिफॉर्मिटी उसमें ऐड हो जाती है। बहुत बार क्या है कि हमने जो nose की जो सर्जरी की है और उसमें जो nose के बहुत सारे पार्ट को जो ओपन किया है और उसको सिस्टमेटिक तरीके से रिक्लोजर नहीं किया है तो बहुत बार बाद में जो है वो वहाँ पे जो है वो एक, एक जो है वो विकृति या डिफॉर्मिटी हमें बाद में अपीयर हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जो मोस्ट कॉमन एक कॉम्प्लिकेशंस है Rhinoplasty, क्योंकि यूजुअली जो ओपन Rhinoplasty का जब nose को यहाँ से ओपन किया जाता है तो जब इसमें सूचर्स आते हैं दोस्तों, अगर वो प्रॉपर टेक्निक से नहीं किया गया है तो उसमें स्कार मार्क भी विजिबल हो जाता है, क्योंकि हम जो इंडियन पेशेंट्स हैं मोस्टली थिक स्किन पेशेंट होते हैं, thick skin patient have a more chance of the scar tendency. So दोस्तों ये जो लॉन्ग लास्टिंग कॉम्प्लिकेशंस हैं लाइक द स्कार है, डिफॉर्मिटी है, नेजल ब्लॉकेज है, बाद में भी ब्लीडिंग है, तो ये सारे कॉम्प्लिकेशंस ये अच्छी टेक्निक से अवॉइड किए जा सकते हैं। अगर जो nose को हम जो ओपन करते हैं इस कोलुमेला पार्ट पे और उसमें अगर आपको बहुत अच्छे सेवन जीरो टेन जीरो सूचर्स यानी हमारे बाल के माफिक अगर सूचर्स से इसको क्लोज किया जाता है तो हार्डली टेन डेज बाद नोबडी कैन रिकॉग्नाइज कि कहाँ से हमने nose को ओपन किया है। उसमें आपको पता भी नहीं चल पाता कि आपके nose पे कहाँ से किया गया है, नोबडी कैन, कोई ये पहचान भी नहीं सकता कि कहाँ से Rhinoplasty हुई है। So this is this is a technical complications. अगर आप सर्जन ने मेटिकुलस एक अच्छी टेक्निक से क्लोज किया है, अच्छी टेक्निक से आपकी ऑस्टियोटॉमी की है। दोस्तों आजकल क्या है, बहुत सारे अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं जिसमें प्याजो एक टेक्निक होती है जिसको हार्मोनिक जो एक Rhinoplasty का मेथड्स होता है, जिससे हम हमारी जो बोन का डेविएशन करेक्ट करते हैं तो उससे पेशेंट को इडिमा नहीं आता। सो, दोस्तों ये सारी चीज़ें पेशेंट को पता लगाना होता है। It's the duty of the patient कि जहां मैं सर्जरी करा रहा हूं, जो मेरा सर्जन है उसको इन सब चीज़ों का कितना एक्सपीरियंस है, उसको उसके एक्रीडेशंस क्या हैं, उसको उस सर्जरी से जो है प्रीवियस कितने उस टाइप के पेशेंट्स उन्होंने सर्जरी की है, उसके प्रीवियस टेस्टिमोनियल्स क्या हैं। एंड आप अगर किसी DOCTOR को जानते हैं तो उनसे पूछ सकते हैं कि ये सर्जरी मैं उस DOCTOR से करा रहा हूँ। सो आप कहीं ना कहीं इन कॉम्प्लिकेशंस से बच सकते हैं। ये सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो आप अच्छी टेक्निक से अगर आप सर्जरी हमारी कराते हो तो आप दोस्तों बच सकते हो। बहुत बार दोस्तों दो दो तीन तीन बार जो पेशेंट ऑपरेटेड हैं जो मेरे पास सर्जरी के लिए आते हैं, दोस्तों अगर अच्छी टेक्निक से सर्जरी अगर उस पेशेंट की होती तो फर्स्ट टाइम में भी उसको बेस्ट रिजल्ट आ सकते थे। बट अगर दो या तीन बार उसके बाद जब हम उसकी सर्जरी करते हैं तो बहुत बार रिजल्ट कॉम्प्रोमाइज़ होता है। जो प्रीवियस पेशेंट होता है जब उसको हम ओपन करते हैं स्कार की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, उसको जो है उसका प्लेन मिलने में दिक्कत होती है, प्रीवियस सर्जन ने क्या हटाया है क्या जोड़ा है, उन सब में जो रिजल्ट हम दे सकते थे हैं फर्स्ट टाइम पे वो बहुत बार नहीं आ पाता। इसलिए दोस्तों जब भी हम Rhinoplasty कराते हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अपना सर्जन का चुनाव करना। जितना हम डॉक्टर्स के लिए पेशेंट का चुनाव करना होता है उतना ही एक पेशेंट के लिए सर्जन का चुनाव करना है। बहुत बार क्या है, हम जब पेशेंट से बात करते हैं तो हमें लगता है ये पेशेंट की प्रॉब्लम जेन्युइन नहीं है, हम उसको रिफ्यूज़ कर देते हैं। ऐसे ही अगर आप सर्जन का चुनाव करते हो, आपको लगता है कि ये सर्जन जो है वो उस कंफर्ट जोन में नहीं है कि मेरी जो डिफॉर्मिटी वो विकृति है वो ठीक कर सकता है, तो आपको नहीं कराना चाहिए। इसलिए सर्जन का चुनाव आपको अच्छे से करना चाहिए। सो दोस्तों, I hope this information regarding the risk in rhinoplasty is useful for you and definitely you can share to your family and friends and colleagues just to create awareness about the risk of the rhinoplasty. And for more informations आप मेरे कमेंट बॉक्स पे अपना सवाल डाल सकते हैं, डेफिनेटली I will reply. So दोस्तों, फॉर मोर इन्फॉर्मेशंस आप मेरी आई बटन को पुश कर सकते हैं, uh, जिससे आपको नेक्स्ट और इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग इससे मिलेगी। सो दोस्तों, you can follow us on Instagram and the link in descriptive box. Thank you for watching.